आप सबको मेरा नमस्ते आज में आपको स्तन्पान कैसे काम करता है उसके बारे में थोड़ा समझाऊंगी तो आपको पता चलेगा की आपको अचा रहेगा तो यह है आपकी अनाटिमी अ ब्रेस्ट यह आपका स्ंतन पान से असे बीच में से, अकर क्रॉस सेक्षेन लेंगे तो ये थी पर ऐसा दिखता है ये जो है ये वाला ये निबल है ठीक है उसके आजु बाजु वाला जो काला भाग है उसको हम लोग बोलते हैं adalah Kemala काला भाग हृ फिकए ये जो सारी है ये सारी नलिया है आप देखेंगे कि नीपल में नीपल में बहुत पतली होती है वह पे दूद जमा नहीं होता है तो यहां पे देखें यह है दूद बनाने की फैक्टरी मैं जैसे पेशी है लेकिन मैं उसको फैक्टरी बोलती हूं यहां पर दूद बनता है ठीक है और यहां पर जो सारी आप देख रहे हैं यहां पर छोटी-छोटी पेशिया है वहां से दूद बनके यहां पर बहार निकलता है ठीक है और यह जो अब आजू-बाजू वाला यह वाला गोल भाग है यह वाला यह भी मास पेशिया है तो यहां पे यह जो एरिया है यहां पे पूरा जो जो पेशिया है जहां से दूद बनता है और जहां यह आगे उपर की जो पेशिया है वहां पे दो हॉर्मोन काम करता है तो आपको यह हॉर्मोन को याद रखना बहुत ज पर कौन सा हर्मोन काम करेगा प्रोलैक्टिन तो प्रोलैक्टिन हर्मोन क्या करता है वो दूद बनाता है तो यह प्रोलैक्टिन अपको ध्यान में रखना है कि प्रोलैक्टिन है वो दूद बनाता है लेकिन एक बार दूद बन गया तो फिर वो दूद को बाहर भी तो निकाल यह गोल वाली जो बाहर की जो पेष्या है, वो पेष्या को संकुष्टा है और वो कुल बाहर निकालता है। तो यह दोनों हमोना बहुत ही जरुरी है। टू य से लेकार्शूस होगे आपके दो थो हेह। एक पर वापस बताती हूं कि प्रोलैक्टिन है प्रोलैक्टिन क्या करता है यह दूद बनाता है ठीक है और यह जो ऑक्सिटोसिन है ऑक्सिटोसिन क्या करता है वह दूद को बहार निकालता है अगर प्रोलैक्टिन होगा और ऑक्सिटोसिन नहीं बनेगा तो फिर मां दूद लेकिन दूद बहार निकालेगी नहीं, तो वो उक्सीटोसिन होना भी उतना ही ज़रूरी है, तो मैं आपको प्रोलाक्टिन और ऑसे के बारे में थोड़ा बताऊंगी, ठीक है? ये जो सारा भौग है ये वाला भाग सारा है ब्रेस्ट का स्थिव है और कई मम्हbes अएसी होती है यहां पे चर्भी ज़ाना होती तो इसके स्तन बड़े होते हैं चर्बी कम होती है तो यहां पर यहां प्राइबी कम होती है। यहां पर त tapi होता है लेकिन यहां पर फाइबरिस्ट अटिश्यू है। यह पर छोड़ा ब्रमंट प्हुता है। तो कई माहों पास आये लिए घैरी मीरे सथा चुटा है, तो आएगा के नहीं, तो आपको मा को बोलना है कि यह जो दूद बनाने की फैक्टरिया सब में लगबख एक ही मातरा में होती है लेकिन कभी-कभी यह आगे जो उसके आज़ु-बाज़ु में जो चर्बी होती है चर्बी की मातरा यह वसा की मातरा अलग-अलग हो सकती है तो आपको ध्यान में रखना है और यह देखिए यह वापस में आपको बताते हूं कि जो बड़ी-बड़ी नलिया है जहां पर दूद जमा होता है वो काले भाग के नीचे है तो बच्चे को ऐसे लाना है जिससे वो नीचे काला भाग उसके मुह में जाए क्यों नीचे काला भाग नीचे मुह में जाना चाहिए क्योंकि क्या होता है कि बच्चा जबी दबाता है तो नीचे के होट दबाता है जैसे हम लोग भी खाना खाते हैं तो हमेशा हम नीचे रखते हैं उपर नहीं रखते हैं क्यों नीचे रखते है क्योंकि नीचे का जड़वा है जो एंसे हम लोग पर चबा सकते हैं उसी जर्फे हम चेड़वी ऐ लेता है उसका नीचे का जो जाओ और लिवसी उपर उसके दबाएगा तो यहां से दूद्ध भाहर निकले ठीक वहां पर आना चाहिए ठीक है अगर उसकी बच्चे का स्थान का नीचया का भाग बहुट छोटा है तो नीचे का होटे विए पर भी जाना ज़रुरी है अगर बच्चे के मुह में सिर्फ निपल गया जैसे मैंने आपको वहां पे वीडियो में दिखाया तो पहले सेशन में कि अगर बच्चे के मुह में सिर्फ निपल गया तो निपल में दूद आएगा नहीं क्योंकि यहां पे दूद जमा होता नहीं है आपको यहां पर बहुत ध्यान देना है अब आपको प्रोलाइटटिंग के बारे में बस भार्माली हूए वह हउर्मोन और दूद बनाता है घ्रीक का लिए, जब जब बच्चा स्क्लिंग, चुसना चाला करता है तभी जिए सिगनल यह जाता है मां के मस्टिक में यहार्पन हो उसका प्रोलक्तट्टिन करके हहर्मोन् सब्सक्राइब करते हैं चीसे सब्सक्रापनादी करते हैं टो यह जो भी मात्र है यह बहुत ही 자 मैं यह लाद की दूगता हिस्टों है तो जो बच्चे रात में दूद पिते, उनका वजन बहुत अच्छा बढ़ता है, आप देखना, क्योंकि प्रोलाक्टिन है वो दूद बढ़ाता है, तो दूद बढ़ने का हर्मोन कभी बढ़ता है रात में, तो मदर को बोलो कि आप बच्चे को हर 3-3 गंटे में उठा उठ प्लाओ, जो बच्चा रात में दूद पिलेगा, इतना है तो आपको भी ध्यान में रखना है कि अगर मा बोले के मुझे दूद नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले तो आपको बोलना है कि जितनी बार आप दूद पिलाएंगी उतनी बार वो दूद पढ़ेगा, लेकिन सही तो बच्चा दूद खीच नहीं सकेगा और दूद अंदर ही रहे जाएगा और उससे फिर दूद पढ़ेगा नहीं, दूद बाहर निकलना बहुरत ही जरूरी है यह ज़ो है आपका ऐकला आपका अपका ऑक्सी अपका ओक्सी चाला है शरल में चस् nem सब्owa काहिए जैसे ही मांचे के बारे में चैखी जैसाहि उसकी ममता जागेगी वैसे ही oxytocin बढ़ेगा जैसे oxytocin बढ़ा वह बच्चा दूद पहार निकलेगा और बच्चे का मुझ भड़ जाएगा जैसे बच्चा आएगा दूसरे क्या कारण हो सकते oxytocin बढ़ने की या तो माँ खुश है, माँ बच्चे के बारे में सोच रही है, confident है, बहुत उसमें आत्मविश्वास है, बच्चा नस्दीक है, बच्चा खुश है, बच्चा बढ़ रहा है, वही टाइम पे oxytocin की मातरा ज्यादा बढ़ती है oxytocin को हम लोग love hormone मी बोलते हैं, जैसे हम लोग जब प्यार में होते हैं, बहुत हम लोग को, you know, we are happy, बहुत खुश होते हैं, वैसे ही आपको, अगर मा को वो लव होर्मन बढ़ाना है, तो मा को भी बहुत खुश रखना है, ठीक है, खुश कैसे रखेंगे, पहले तो मा को बोलना है कि बच्चे के बारे में सोचे, बच्चा हेल्दी हो, confident होगी mother, you know, उसको कोई दुख नहीं होगा, कोई उसके परेशान नहीं करेगा, अच्छे उसका स्वास्ता है, तो oxytocin बढ़ेगा, तो आपको यह oxytocin पे भी बहुत ही ध्यार दखना है, यह oxytocin hormone है, यह hormone क्या और क्या करता है, जो मा का जो uterus है, uterus को भी वो contract करता है, मतलब उसको संकोचित करता है, तो जो खुन जो है, थोड़ा सा भी जो खुन है, वो बाहर निकल जाता है, थोड़ा निकल आ जाता है, और postpartum hemorrhage नहीं होए, इसके लिए oxytocin होना बहुत जरुरी है, क्या कर जो खुनेगा कि यह बन कर देगा, जहां से बच्चा निकलता है, तो वो oxytocin होना वहाँ भी बहुत ही जरुरी है, ठीक है, अभी क्या होता है कि कभी-कभी मा दूद नहीं पिला सकती है, या तो दूद नहीं निकल रहा है, तो बच्चा दूद नहीं किच रहा है, या मा क स्तन का दूद है, उसमें देरी सम्धिंग कॉल मिल्क इनिबिटरी फैक्टर, मतलब ऐसा प्रदार्त है, जो स्तन को बताता है कि अभी दूद ज्यादा बनाओ मत, क्योंकि अभी आपको यह दूद बनाना बन करना क्योंकि बच्चा दूद नहीं पी रहा है, या तो मा को य स्तन थोड़े कड़क हो जाएंगे, फिर उसमें इन्फेक्शन होगा, यह सारे प्लबन होगे, तो यह जो मिल्क इनिबिटरी फैक्टर है, यह आपको ध्यान में रखना है कि मा के स्तन में जितना भी दूद है, वो मा को स्तन पान द्वारा निकालना है, क्योंकि अगर नही यह इतना मुझे आपको बताना था कि दूद कहां पर बनता है, कौन से दो हर्मोन है, और मिल्क इनिबिटरी फैक्टर को क्या बोलते है, ठीक है, तो यहां पर मैं यह मेरा सेशन खतम करती हूँ, और मैं आपको अभी यहां पर एक टूट आल दिखाने वाली हूँ, इसका नाम है कि importance of breastfeeding, कि breastfeeding क्यों important है, okay, thank you. झाल